नमस्ते प्यारे लोगों, ठोले वोले में आपका स्वागत है। एक बहुत सुंदर शाल के लिए फिर से स्वागत है। मैं आज आपको एक रंग बदलने वाले ऊन की शाल दिखा रहा हूँ। टेडी वास्तव में इसके साथ लपेटे हुए एक नापी धागे के साथ बहुत ही दिलचस्प संरचना और कैसे मैंने इस मीठे दुपट्टे को कैसे बना, अब मैं आपको दिखाता हूँ। आपको अब बहुत बहुत मजा आएगा। तो प्यारे दर्शकों, शुरू हो जाओ इस सुंदर टेडी यार्न के साथ। हमारे पास यहाँ एक रंगीन, हमारे पास नारंगी, गुलाबी समेत थोड़ी बेज, भूरी और लाल भी है। सूती धागा 100 ग्राम, 100 मीटर लंबा। यह वास्तव में तीन पॉइंट फाइव फाइव यूरो की लागत आती है 6 से 8 संख्या की सुई के लिए। मैं वास्तव में इसे 8 नंबर की सुई के साथ बुनूंगा। मैंने इसे पहले ही एक बार देखा है। तैयार। और हमारे पास यहाँ 100% पॉलीमर है।
हाँ, कूल। हमने यहाँ छोटा प्रिंट किया है।
यह रंग मिश्रण है और मैं पहले से ही यहाँ से ऊन का मध्य निकालता हूँ। पहले ही बहुत अच्छा काम कर चुका है। मुझे यहाँ फिर से देखना होगा। मैं यहाँ भी केंद्र ढूंढना। इसमें आप ज़रूर देख सकते हैं कि कौन-कौन से रंग भी हैं। फिर यहाँ वास्तव में दूसरे रंग की ओर जाता है। तो मैंने यहाँ बहुत अधिक बेज रखी थी और ये एक बार भूरे टोन से घिरा हुआ था। फाइबर कैसे तैयार किया गया है? हमारे पास यहाँ एक फ्लफी भाग है और फिर हमारे पास यहाँ एक छोटा धागा है जो इसे स्थिर करता है। और मैं विश्वास करता हूँ कि ये वास्तव में दो अलग-अलग धागे हैं जो इसके चारों ओर लपेटे जा रहे हैं। बहुत रोचक बनाया। इसके कारण भी इसमें एक लहरदार आकार। और मैं वास्तव में एक चेन स्टिच से शॉल की शुरुआत करता हूँ और मैं एक चेन स्टिच का एक मल्टीपल मारता हूँ दो हवाई लूप के रूप में। ये मेरे लिए पहली बार होगा। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, seven, eight, nine, this is eleven, बारह, तेरह, चौदह। आप देख सकते हैं कि यह सुई की मोटाई के साथ वास्तव में बहुत अच्छी तरह से बुनता है। इसमें थोड़ी सी अशांति है। वहाँ देखिए, लहरों जैसा प्राकृतिक। इससे वास्तव में अगर मैं इसे खींचूं और यहाँ सीधी सुई काम करूं तो मैं एक छोटी सुई भी ले सकता हूं, लेकिन आयतन और लहरों के कारण बिल्कुल बड़ी नसें। फिर मैं पहले 3 स्टिचेस को छोड़ देती हूँ, चौथी स्टिच में जाती हूँ और चौथी स्टिच को बंद करती हूँ। एक स्थिर सिलाई। फिर मैं एक हवा की चेन लेता हूँ, अगला स्टिच छोड़ता हूँ, एंड यह वही है।
और फिर एक सख्त फंदा, फिर एक हवाई फंदा, नीचे फिर एक फंदा छोड़ दें अगले फंदे में और एक मजबूत सिलाई करें, एक हवा सिलाई, फिर से एक सिलाई छोड़ दें, फिर से एक स्थिर लूप बुनना। इसलिए हमेशा स्थिर लूप और हवाई लूप के बीच अदल बदल करना और प्रत्येक हवाई लूप के लिए मैं एक स्थिर लूप बुनता हूँ। नीचे एक, यहाँ मूल श्रृंखला में एक हवाई लूप, फिर एक हवाई मूल्य, और मेरे पास सिर्फ दो बचे हैं इसलिए यह ठीक है। फिर यहाँ आखिरी सिलाई में एक और स्थिर सिलाई। तो यहाँ मेरे पास मेरी पहली पंक्ति है और आप देखते हैं जब मैं इसे खींचता हूँ तो मेरे पास यहाँ हमेशा ये खालीपन होते हैं। यही लक्ष्य है, हमेशा नीचे की ओर। मैंने जो चेन स्टिचेस बनाए और मैं वहीं अगली पंक्ति में अपने फिक्स्ड स्टिचेस बना रहा हूँ। मैं ऊंचाई के लिए दो हवा की स्टिचेस लेता हूँ या हाइट के लिए एक और एक ओवरहेड के लिए ब्रिजिंग। मैंने यहाँ बुना हुआ मजबूत सिलाई और तीसरी पंक्ति के लिए प्रवेश स्थान के रूप में भी रिब राउंड में फिर वास्तव में एक सख्त फंदा बैठता है। तो मैं जल्दी ज़रूर देखेंगे। मैं अब शुरू करता हूँ कि मैंने यहाँ एक सख्त फंदा बनाया है, उसके बाद फिर एक हवाई फंदा लिया है। यह हवा की गांठ जिसे मैंने अब बांधी है यहाँ पिछली पंक्ति की मजबूत गांठ के ऊपर लेटी है और ये फिर से फास्ट माशन और एलफ्ट माशन में जा रहा है एक बार विपरीत ओर तक। मेरी बदली। और फिर मैं इस छोटे वायुमंडल की श्रृंखला पर पहुंचता हूं जिसे मैंने शुरू में छोड़ दिया था। वहां मैं अब अपनी पंक्ति की अंतिम मजबूत गांठ बांधता हूं और अब आप यहाँ देखते हैं प्रत्येक में मजबूत सिलाई। यहाँ पर भी उज्जवल रंग में विचार करें। यही खूबसूरती है इस पैटर्न की, ये गहरा डूबता है, इससे आपको यहाँ हल्के रंग के परिवर्तन मिलते हैं। पूर्व पंक्ति भी शामिल है, विशेष रूप से जब आपके पास इतनी जल्दी फोल्डिंग एजेस होती हैं, जैसा कि यहाँ परिवहन परिवर्तन है। तो मैं फिर से दो हवा की मालाएं लेता हूँ, इसे एक बार घुमाता हूँ और फिर से पिछली पंक्ति की हवा की मालाओं के चारों ओर हुक लगाता हूँ। स्थिर और हवाई मूल्यों के बीच स्थिर रूप से बदलते रहें। और फिर से यहाँ पहुँच गया हूँ। यहाँ मैं वास्तव में इन छोटे दो हवाई तंतुओं के चारों ओर kroshiya कर रही हूँ जो मैं प्रत्येक पंक्ति की शुरुआत में लेती हूँ, बस जैसे ऊंचाई और दूरी और अगली पंक्ति के लिए प्रवेश स्थल जैसे मैंने अभी फिर से लिया है और आगे बढ़ता है अगले हवा के तार के आसपास।
हवाई मूल्य संलग्न। फेस्टे माशे हेकेलन लुफ्त माशे। फिर अगला प्रवेश स्थल, अगला स्थिर मस्क। यहाँ मैंने इसे वास्तव में इस पंक्ति में टोन इन टोन किया है और अगले में जैसा कि यहाँ पहले से ही दिखाई दे रहा है, फिर से हल्का रंग बदलाव शामिल होता है। हम इसे एक बार फिर देखते हैं। उन्हें साथ जोड़। तो मैं अब कुछ और पंक्तियां मोजा करूंगा और फिर मैं इसे थोड़ी देर अकेले हाइक करूंगा और फिर आपको अवश्य समय समय पर दिखाऊंगा,
यह दिखाओ।
जैसा कि यहाँ रंगों के साथ स्वाभाविक रूप से होता है, विकसित किया गया। तो हमेशा सुंदर हवा के चैन, पक्के चैन को बदलकर बुने। ऊंचाई के लिए दो हवा के चेन, वेंडलैंड स्टिचेस। यहाँ आपको इसकी संरचना बहुत सुंदर तरीके से दिखाई देगी।
और कार्य जारी है।
पीछे स्थिर तंतु, हवाई तंतु, स्थिर तंतु, हवाई तंतु।
Um, fix stitch.
और फिर मैं फिर से वहां पहुंच गया, अगले पृष्ठ पर पहुंच गए। आप भी देखते हैं कि पैटर्न बस फाइव, सिक्स और बीच में चैन स्टिचेस, और फिर भी आप तेजी से जीतते हैं मा और ऊंचाई में तंतुओं के साथ। उप्स, मैंने यहाँ काम का धागा भी डाल दिया, मैं ऐसा नहीं चाहता था।
यहाँ दिखाई देता है।
यह अब बहुत ही सुंदर होने लगा है।
जैसे रंग यहाँ मूल्यांकन कर रहे हैं।
और यहाँ मैंने अब आपके लिए अपडेट किया है। सो, आप देखते हैं कि ये इस बेज और भूरे से इस नारंगी पर विकसित हुआ है। फिर मैंने यहाँ पहली पतलून पहनी। यहाँ वास्तव में एक अपेक्षाकृत हल्के रंग के संक्रमण के साथ गहरे गुलाबी या लगभग लाल रंग, और फिर यात्रा जारी रखती है। वास्तव में बहुत सुंदर रंग परिवर्तन हर बार इस पैटर्न के लिए। मेरे पास अब भी थोड़ा ऊन है और फिर मेरे पास दूसरी गुंथनी है। तो आप प्यारे लोग, मैंने वास्तव में अब सिर्फ एक पूरी क्नॉल हाँक किए हैं। दुपट्टा ने वास्तव में एक काफ़ी अच्छी लंबाई तक पहुंच गया है, अब लगभग एक मीटर हुआ। फिफी, और दूसरी गुंथनी को मैं फिर से जोड़ता हूँ। मेरे पास अब अंतिम धागा है। मैं इसे पूरी तरह से निकाल रहा हूँ, ये स्वाभाविक रूप से सिला जाएगा। और यहाँ आप फिर से देख सकते हैं कितना साफ है। बहुत बहुत सुंदर प्यारे रंगों के साथ उन मीठे ट्रांजिशन। ये यहाँ हमेशा इस तरह से जमा होता है।
फ्रेम का रंग।
um, करने के लिए जिसके आसपास फिर
डार्क शेड का रंग।
रम गुलाबी रंग।
से संतरा, यहाँ दिल के चारों ओर एक बार वही प्रणाली, हेलन रंग टोन के साथ भूरा और नारंगी, और फिर हमने इसे यहाँ फिर से किया है गहरे रंग के साथ सब सभी के प्रत्येक को सफेद के साथ अलग किया जाता है और वास्तव में एक सुंदर संरचना। मैं सिर में ले जाता हूँ। ये बंधा हुआ और ये हल्का वेवी बहुत सुंदर है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको भी ये सब पसंद आएगा और मज़ा आएगा। अगर ऐसा है तो उंगली ऊपर छोड़ दो, सदस्यता लें, घंटियाँ एक्टिवेट ना भूलें और फिर हम मिलेंगे हम मिलेंगे अगली बार टोले वोले। तब तक अलविदा।